Hey guys, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग काफी अच्छे हैं और आपकी एग्जाम की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। आज का जो हमारा टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं वो होने वाला है सेलिंग एंड मार्केटिंग का डिफरेंस, जो कि MCO 6 का पार्ट है, आपको स्क्रीन पे दिख ही गया होगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो में। I hope कि आपको ये वीडियो काफी पसंद आएगा। बट उससे पहले कहना चाहूंगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोज की नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले मिलती रहे। साथ ही साथ मैं आपको बताता चलूँ कि किस तरीके से आप हमारे वेबसाइट पे पहुंच करके हमारे चैनल को फॉलो कर सकते हैं। आपको Commerce ePathshala वेबसाइट पे सबसे पहले आना है और यहाँ आने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है। आपको IGNOU MCOM नाम का एक प्लेलिस्ट आपको शो करेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। आपको IBO 1 से लेकर के IBO 6 और MCO 1 से लेकर के MCO 7 तक की सारी की सारी प्लेलिस्ट मिल जाएंगी, जहां पे ढेर सारी वीडियोस अवेलेबल हैं जिनको देख करके आप डेफिनेटली एग्जाम्स में अच्छे मार्क्स ला पाओगे, राइट। तो चलिए फिर आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं, which is about the distinguish between selling and marketing. So selling में जो एम्फेसिस होता है वो प्रोडक्ट के ऊपर होता है, वेयर एज मार्केटिंग में जो एम्फेसिस होता है वो कंज्यूमर नीड्स एंड वांट्स के ऊपर होता है। तो ये सबसे बड़ा डिफरेंस है सेलिंग और मार्केटिंग का। सबसे पहला पॉइंट, एम्फेसिस जो होता है सेलिंग के केस में सिर्फ और सिर्फ प्रोडक्ट के ऊपर होता है। वो चाहते हैं कि कंपनी को बस किसी तरीके से सेल करना है, लेकिन मार्केटिंग में सिर्फ आपको सेल नहीं करना होता, बल्कि आपको कंज्यूमर नीड्स एंड वांट्स को सेटिस्फाई भी करना होता है। ये पहला पॉइंट है। दूसरा पॉइंट है, company manufactures the product first and then decides to sell. Selling के केस में जो कंपनी होती है वो सबसे पहले सामान को मैन्युफैक्चर करती है और फिर डिसाइड करती है कि उसको सेल कैसे करना है। लेकिन मार्केटिंग के केस में उल्टा होता है। मार्केटिंग के केस में जो कंपनी होती है वो फर्स्ट डिटरमाइन करती है कि कंपनी कंज्यूमर की क्या नीड्स एंड वांट्स है, इसके अकॉर्डिंग जो है वो प्रोडक्ट को डिजाइन करती है और फिर जा करके प्रोडक्ट्स को तैयार करती है, ऐसे प्रोडक्ट को तैयार करती है ताकि कस्टमर जो है उसके नीड्स एंड वांट्स को सेटिस्फाई कर सके, वो प्रोडक्ट कस्टमर्स के नीड्स एंड वांट्स को सेटिस्फाई कर सके। थर्ड नंबर पॉइंट है, management is sales volume oriented. Selling के केस में जो मैनेजमेंट होता है वो सेल्स वॉल्यूम ओरिएंटेड होता है। वो सिर्फ और सिर्फ सेल्स के बारे में सोचता है कि उनका सेल्स ज्यादा हो किसी भी तरीके से। वेयर एज मार्केटिंग के केस में जो मार्केटिंग होती है वो प्रॉफिट ओरिएंटेड होती है। यहाँ पे लोग प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, है ना। कंज्यूमर के वांट्स को अगर आप सेटिस्फाई करोगे तो आप लॉन्ग टर्म तक किसी भी कंज्यूमर को अपना बनाए रख सकते हो और इससे मैनेजमेंट को फायदा होगा, इससे आपको प्रॉफिट होगा। तो यहाँ पे जो मैनेजमेंट होता है वो प्रॉफिट ओरिएंटेड होता है। सेलिंग के केस में planning is short term oriented and in terms of today's products and markets, है ना। जो सेलिंग के केस में जो प्लानिंग होती है वो शॉर्ट रन ओरिएंटेड होती है, लंबे टाइम के बारे में नहीं सोचती, बस शॉर्ट रन में सोचती है कि किस तरीके से उनका प्रोडक्ट जो है वो सेल हो जाए और आप मार्केट में अपनी पकड़ बना पाओ। वेयर एज मार्केटिंग में प्लानिंग जो होती है वो लॉन्ग रन ओरिएंटेड होती है। यहाँ पे नए प्रोडक्ट्स को लॉन्च करने की बात की जाती है कि समय समय पे जो हम नए नए प्रोडक्ट्स लॉन्च करेंगे। Tomorrow's markets and future growth, आप कल के मार्केट के बारे में बात करते हो, आप अपने फ्यूचर ग्रोथ के बारे में बात करते हो जब भी आप मार्केटिंग की बात करते हो। So this is the difference. Now Fifth number point, stresses needs of seller. Selling के केस में जो सेलर होता है उसके ऊपर बहुत ज्यादा स्ट्रेस दिया जाता है, है ना। लेकिन मार्केटिंग के केस में जो स्ट्रेस होता है वो ज्यादा से ज्यादा बायर के ऊपर दिया जाता है कि बायर क्या चाहता है उसके अकॉर्डिंगली आप काम करने की कोशिश करते हो। लेकिन सेलिंग में उसका उल्टा होता है कि सेलिंग में जो सेलर होता है सिर्फ वो अपने बारे में सोचता है और वही लाइक डिसीजन सारे लेता है, है ना। छठा नंबर पॉइंट है views business as good as producing process, है ना। जो सेलिंग के केस में जो मैनेजमेंट होती है वो बिजनेस को जस्ट एक प्रोड्यूसिंग प्रोसेस के बाद जैसे देख रही होती है, लेकिन मार्केटिंग के केस में बिजनेस को ऐसे नहीं देखा जाता। मार्केटिंग के केस में बिजनेस को एक कंज्यूमर सेटिस्फाइंग प्रोसेस के रूप में देखा जाता है, जहां पे आप कंज्यूमर के नीड्स एंड वांट्स को सेटिस्फाई करते हो, राइट। मार्केटिंग में ये होता है। सातवां नंबर पॉइंट है emphasis on staying with existing technology and reducing cost. सातवें नंबर पॉइंट में सेलिंग के केस में ये होता है कि जो एम्फेसिस होता है, जो ज्यादा से ज्यादा जो एम्फेसिस होता है वो होता है कि किस तरीके से आप रिड्यूस कॉस्ट कर सको, लेकिन आप टेक्नोलॉजी में किसी तरह का बदलाव नहीं चाहते। आप पुरानी टेक्नोलॉजी के साथ ही काम करते हो, एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजी के साथ ही काम करते हो और आप चाहते हो कि आप प्राइस को रिड्यूस कर सको ताकि आपकी सेलिंग बढ़ सके। लेकिन मार्केटिंग के केस में ये बात है कि यहाँ पे इनोवेशन को ज्यादा महत्व दिया जाता है। Emphasis is on the innovation on every sphere, on providing better value to the customer by adopting a superior technology. अगर आप अच्छी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेंगे तो डेफिनेटली आपके कस्टमर, आपके कंज्यूमर ज्यादा खुश रहेंगे, राइट। तो यहाँ पे एम्फेसिस जो है उस चीज के ऊपर दिया जाता है कस्टमर के वांट्स एंड सेटिस्फैक्शन नीड्स को सेटिस्फाई करने में। तो यहाँ पे डेफिनेटली जो टेक्नोलॉजी है वहां पे इसका इस्तेमाल किया जाता है, वेयर सेलिंग में पुरानी टेक्नोलॉजी का ही इस्तेमाल किया जाता है। आठवां नंबर पॉइंट है different department works in highly separate water tight compartments, है ना। जो डिफरेंट डिपार्टमेंट्स होती हैं सेलिंग के केस में वो डिफरेंटली काम करती हैं, वो बहुत ही टाइटली कंपार्टमेंट्स में काम करती हैं। उनका टारगेट होता है कि इतना हमें प्रोड्यूस करना है और इतना हमें सेल करना है। लेकिन मार्केटिंग में ऐसा नहीं होता, चीजें जो होती हैं बहुत ही इंटीग्रेटेड होती हैं, किसी एक व्यक्ति के लिए या फिर किसी एक आदमी के लिए सारे काम नहीं हो रहे होते हैं। यहाँ पे जो है कंज्यूमर किंग होता है, है ना। Different department work as in highly separate water tight compartments. All department of business operate integrated manner, जैसा कि मैंने कहा। The sole purpose being generation of consumer satisfaction. जो sole purpose होता है वो यही होता है कि किस तरीके से consumer satisfaction को लाया जा सके, है ना। नौवां नंबर पॉइंट है कॉस्ट डिटरमाइंस प्राइस। सेलिंग के केस में जो कॉस्ट होता है वो प्राइस को डिटरमाइन करता है, लेकिन मार्केटिंग के केस में consumer determines the price. Marketing के केस में अगर कंज्यूमर ज्यादा डिमांड करेगा तो उस चीज की प्राइस बढ़ जाएगी, अगर कम डिमांड करेगा तो उसकी प्राइस घट जाएगी। तो यहाँ पे कंज्यूमर को किंग बनाया गया है, कंज्यूमर डिटरमाइंस the price की किसी एक चीज का प्राइस कितना होना चाहिए। In turn price determines the cost. In turn जो प्राइस होता है वो डिटरमाइन करता है कि कॉस्ट कितना लगेगा। आप समझ रहे हो कंज्यूमर को यहाँ पे कितना महत्व दिया गया है मार्केटिंग के केस में।
10वां नंबर पॉइंट है selling views customer as a last very purpose in the business, है ना। तो जो सेलिंग व्यूज है उस वो आप कम देखते हो सेलिंग के केस में, आप कस्टमर सेटिस्फैक्शन के बारे में बात ही नहीं करते, आप कस्टमर को एज ए एकदम लास्ट एस्पेक्ट देखते हो अपने बिजनेस में। लेकिन मार्केटिंग में जो कस्टमर होता है वही किंग होता है, है ना। Marketing views the customer as the link of the business. Marketing जो है कस्टमर को as a link of the business treat करता है या फिर उसको as a link of the business देखता है, क्योंकि मार्केटिंग के केस में जो कस्टमर है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि आप कस्टमर के ही नीड्स एंड वांट्स को सेटिस्फाई करना चाह रहे हो या फिर कर रहे हो। तो this is all about this video, जहां पे मैंने आपको डिफरेंस बताया है सेलिंग एंड मार्केटिंग का। I hope कि आपको ये वीडियो काफी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज लाइक, कमेंट और शेयर करो। ये सारी की सारी वीडियो जो भी मैं अपलोड करूंगा ये प्लेलिस्ट में जाता जाएगा, तो आप प्लेलिस्ट को वॉच करना। प्लेलिस्ट में आपको ढेरों वीडियोज मिलेंगे जिनको देख करके आप एग्जामिनेशन में बहुत ही अच्छे मार्क्स ला पाएंगे। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखो, बाय, thank you.